Funcon Returns, जब भी आप कोई फंक्शन बनाते हैं उससे कोई भी बिजनेस लॉजिक एग्जीक्यूट करने के बाद आप कोई ना कोई आउटपुट कॉलर को वापस भेज देना चाहते हैं जिसने भी वो फंक्शन कॉल किया है, ताकि उस आउटपुट की बेस पे वो कोई डिसीजन मेकिंग ले सके। तो रिटर्न करने के लिए solidity में फंक्शन से वैल्यू रिटर्न करने के दो तरीक़ेकार दिए हुए हैं। एक तो नॉर्मल तरीक़ेकार है कि आप जब रिटर्न बताते हैं कि मैं क्या वैल्यू रिटर्न करूँगा तो उसके साथ आप डेटा टाइप बता देते हैं कि किस किस तरह की डेटा टाइप रिटर्न होगी। दूसरा तरीक़ेकार ये है कि आप डेटा टाइप के साथ एक वेरिएबल का नाम भी दे देते हैं। इससे होता ये है कि वो वेरिएबल डिक्लेयर हो जाता है उस फंक्शन के अंदर। ये इसी तरीके से कि फंक्शन के अंदर आपने कोई वेरिएबल बना दिया, वो वेरिएबल डिक्लेयर हो जाता है रिटर्न्स में। तो आप जब भी फंक्शन से कोई वैल्यू रिटर्न करना चाह रहे हैं तो आप फंक्शन का सिंटेक्स लिखेंगे, फंक्शन का नाम, पैरामीटर्स जो भी दिया आपने, पब्लिक रिटर्न्स का कीवर्ड लिखेंगे और फिर राउंड ब्रैकेट में डेटा टाइप बता देंगे। फॉर एग्जांपल आपने यूइंट बता दिया, इसका मतलब ये कि अब आपका फंक्शन ये वैल्यू रिटर्न करेगा। अब आपके फंक्शन को ये वैल्यू रिटर्न करना ज़रूरी है। पहले हम देखते हैं कि अगर हम रिटर्न वो यूज़ करें जो कि वेरिएबल का नाम नहीं बताता, सिर्फ डेटा टाइप बताता है, तो इसका मतलब ये कि आपने फंक्शन लिखा, फंक्शन, फंक्शन का नाम, राउंड ब्रैकेट, पब्लिक, उसके बाद आपने कीवर्ड दिया रिटर्न्स और राउंड ब्रैकेट में आपने डेटा टाइप असाइन कर दी, फॉर एग्जांपल यूइंट। अब यूइंट लिखने का मतलब ये कि आपके इस फंक्शन को कुछ ना कुछ रिटर्न करना ज़रूरी है। किसी भी बिजनेस लॉजिक को एग्जीक्यूट होने के बाद इस फंक्शन से यूइंट रिटर्न करना है। तो आप लिख देंगे फंक्शन के एंड में रिटर्न्स, रिटर्न, रिटर्न्स लिखेंगे डिक्लेरेशन के टाइम पे टॉप पे, जहाँ से आप बताएंगे कि क्या रिटर्न करना है, और आपने रिटर्न लिखा और लिख दिया 45, तो अब ये 45 इससे रिटर्न होगा। अगर आपने रिटर्न का कीवर्ड स्किप कर दिया तो एरर नहीं देगा आपको, डिफ़ॉल्ट वैल्यू उस वेरिएबल की जो हो सकती है उस डेटा टाइप की वो रिटर्न कर देगा। फॉर एग्जांपल आपने रिटर्न्स में लिखा था यूइंट और रिटर्न आपने किया ही नहीं कुछ, तो डिफ़ॉल्ट में ज़ीरो रिटर्न हो जाएगा। अगर आपने रिटर्न्स में लिखा था बुलियन और आपने रिटर्न्स नहीं किया कुछ भी, तो वो फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो इस तरीके से डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ रिटर्न हो जाती हैं अगर आप रिटर्न ना लिखें, लेकिन कुछ ना कुछ कॉलर को रिटर्न होगा अगर आपने फंक्शन की डिक्लेरेशन में बता दिया है कि ये फंक्शन कुछ रिटर्न करता है। तो ये आप एग्जांपल देखें, एक फंक्शन बनाया आपने गेट एज और उसमें रिटर्न्स कीवर्ड के साथ राउंड ब्रैकेट में लिख दिया you int. अब ये फंक्शन कुछ ना कुछ रिटर्न करना लाजमी है इस फंक्शन को, तो आपने कोई भी बिजनेस लॉजिक एग्जीक्यूट करेंगे आखिर में आप लिख देंगे रिटर्न और अपने वेरिएबल का नाम, जो भी वेरिएबल आप रिटर्न करना चाह रहे हैं, तो you int है तो you int he return होना चाहिए, तो आपने एज वेरिएबल यहाँ पे लिख दिया। तो अब ये एज वैल्यू कॉलर के पास ली जाएगी। दूसरी एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रिटर्न का कीवर्ड स्किप कर दिया है। अब क्या होगा कि डिफ़ॉल्ट में, क्योंकि you int है तो बाय डिफ़ॉल्ट जिसने फंक्शन कॉल किया उसको ज़ीरो वैल्यू मिल जाएगी।
दूसरा तरीका क्या है कि आपने रिटर्न्स के साथ डेटा टाइप लिखी और उसमें वेरिएबल का नाम भी दे दिया। ये इसी तरीके से है जैसे आप कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं, जैसे स्टेट लेवल पे हम लिखते हैं u int a equals to five तो एक वेरिएबल बन जाता है। आप लिखते हैं यू इंट ए तो भी एक वेरिएबल बन जाता है, डिक्लेयर हो जाता है और डिफ़ॉल्ट वैल्यू से इनिशलाइज हो जाता है। तो यहाँ पर भी जब आपने रिटर्न्स में राउंड ब्रैकेट में यू इंट दे के ए पास किया है तो इसका मतलब ये कि आप एक वेरिएबल आपने डिक्लेयर कर दिया है। अब इस फंक्शन के अंदर आप दूसरा ए नाम का वेरिएबल भी डिक्लेयर नहीं कर सकते। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि आप उस वेरिएबल में कोई वैल्यूज असाइन करके जब आप फंक्शन एंड होगा तो बाय डिफ़ॉल्ट उस वेरिएबल की वैल्यू रिटर्न हो जाएगी। ये एग्जांपल देखें, यहाँ पर हमारे पास गेट एज के फंक्शन में एक फंक्शन आपने यू इंट में ए पास कर दिया है। अब ये ए जो वैल्यू है ये इस फंक्शन से रिटर्न होनी है। अगर तो आपने इसमें कोई वैल्यू पास कर दी तो वो वैल्यू रिटर्न हो जाएगी। जैसे कि आप इस एग्जांपल में देख रहे हैं हमने रिटर्न का कीवर्ड नहीं लिखा। जब ये जो भी इस फंक्शन को कॉल करेगा उसके पास ये वैल्यू जो ए में असाइन हुई है वो मिल जाएगी। आप बेशक कीवर्ड ना भी लिखें तो भी बाय डिफ़ॉल्ट रिटर्न हो जाएगा। अगली एग्जांपल में देखें, आपने ए में कोई वैल्यू असाइन ही नहीं की। जब ए में कोई वैल्यू असाइन नहीं की तो डिफ़ॉल्ट ज़ीरो है। इस वक्त रिटर्न यहाँ भी हमने स्किप किया है, ये क्या करेगा, ये भी ज़ीरो रिटर्न कर देगा कि एक ए का वेरिएबल डिक्लेयर हुआ है लेकिन उसमें कोई वैल्यू नहीं है। जब इस फंक्शन को जो भी कॉल करेगा उसके पास ज़ीरो रिटर्न हो जाएगा। तो अगर आप सिर्फ डेटा टाइप देते हैं तो आपको रिटर्न करते वक्त उसी डेटा टाइप की वैल्यू रिटर्न, अगर आपने स्किप कर दिया तो डिफ़ॉल्ट वैल्यू से रिटर्न हो जाएगा। लेकिन अगर आपने डेटा टाइप के साथ वेरिएबल का नाम भी दे दिया है तो उस वेरिएबल में जो भी वैल्यू होगी जब फंक्शन एंड होगा तो वो वैल्यू कॉलर को मिल जाएगी। तो इस केस में ए के केस में 50 मिल जाएगी और दूसरी एग्जांपल में क्योंकि हमने कोई वैल्यू असाइन नहीं की तो कॉलर को कुछ नहीं मिलेगा।